TGT PGT में पूछे गए उर्दू के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आज हम लोग डिस्कस करेंगे, जो कि उत्तर प्रदेश TGT, GIC Lecturer और उर्दू के सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। आप लोग हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, Haidari Study Point को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला सवाल। कहा जा कि हमारी उर्दू ज़बान ब्रज भाषा से निकली है और ब्रज भाषा ख़ास हिंदुस्तानी ज़बान है। ये जो कौल है किसका दोस्तों? मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने अपनी किताब आब हयात में साफ साफ लिखा कि इतनी बात तो हर शख्स जानता है कि उर्दू ब्रज भाषा से निकली है और ब्रज भाषा ख़ास हिंदुस्तानी ज़बान है। यानी कि ये जो कौल है किसका है? मोहम्मद हुसैन आज़ाद का है। दोस्तों Urdu Zaban के इब्तिदा से मुतालिक मैंने एक वीडियो अपलोड की है जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी। आप उस वीडियो को देख के उर्दू ज़बान से मुतालिक, इसके आगाज़ और इर्तिक़ा से मुतालिक सभी अहम जानकारियाँ हासिल कर सकते हैं। फिर भी मैं थोड़ा सा बता दूँ, मोहम्मद हुसैन मोहम्मद हुसैन आज़ाद का तो नज़रिया आपने जान लिया कि उर्दू ब्रज भाषा से निकली है, ठीक है। मसूद हुसैन ख़ां साहब जो हैं ये दिल्ली और आसपास में उर्दू की पैदाइश को मानते हैं। महमूद शिरानी ने एक किताब लिखी जिसका नाम था पंजाब में उर्दू। इस किताब में उन्होंने ये साबित करने की कोशिश की कि पंजाब में उर्दू की पैदाइश हुई, लेकिन सैयद सुलेमान नदवी का मानना यह है कि उर्दू की जाय पैदाइश सरज़मीन सिंध है। तो इससे मुतालिक यानी कि उर्दू ज़बान से मुतालिक जो मुख्तलिफ़ नज़रियात हैं उसके लिए आप लोग हमारी ये वीडियो देखिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। पिशाची हिंदुस्तान के किस इलाके में बोले जाने वाली प्राकृत ज़बान थी? प्राकृत थी। तो जो पिशाची थी ये हमारे हिंदुस्तान के कश्मीर और पंजाब में बोली जाती थी। ये ज़बान, ये प्राकृत इतनी तारीकी में थी, इतने अंधेरे में थी कि अवाम में ये भूत प्रेत की ज़बान से मशहूर थी। तो ये पिशाची जो है, भूत पिशाच निकट नहीं आवे, आपने मिसाल सुनी होगी, इस तरह से आप लोग याद कर सकते हैं। ये भूत प्रेत की ज़बान के नाम से ये मशहूर थी और ये जो ज़बान है वो बोली जाती थी कश्मीर और पंजाब में। ये प्राकृत पिशाची प्राकृत कहाँ पे बोली जाती थी? कश्मीर और पंजाब में। अगला सवाल यह है कि ज़मीनें चमन गुल खिलाती है क्या क्या, बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। ये जो शेर है वो किस शायर का? तो दोस्तों ये जो शेर है ख्वाजा हैदर अली आतिश का है। ख्वाजा हैदर अली आतिश के कुछ अशार यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं।
दहन पर हैं उनके गुमा कैसे कैसे, कलाम आते हैं दरमियाँ कैसे कैसे। ये जो शेर है उन्हीं का है, ठीक है। ये जो शेर जो आपसे सवाल में पूछा गया था कि ज़मीन चमन गुल खिलाती है क्या क्या, बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे, आपने जान लिया कि ये जो शेर है ख्वाजा हैदर अली आतिश का है। अब ख्वाजा हैदर अली आतिश से मुताल्लिक़ कुछ अहम जानकारी आप लोगों को मैं देना चाहता हूँ। इनका नाम था ख्वाजा हैदर अली आतिश, इनका तखल्लुस था। फैज़ाबाद में पैदा हुए कब? सत्रह सौ अठहत्तर में, और अट्ठारह सौ सैंतालीस में लखनऊ में इंतकाल कर गए। आतिश ने गज़ल के सिवा कुछ नहीं लिखा, ठीक है, सिर्फ इन्होंने गज़ल ही लिखा। आसिफ आतिश और नासिख में अदबी चश्मक हुआ करती थी। आतिश हर वक्त अपने पास तलवार रखते थे और इनको कबूतर पालने का बहुत शौक़ था। आतिश का जो ताल्लुक़ था वो किस दबिस्तान शायरी से था? तो इनका ताल्लुक़ दबिस्तान लखनऊ से था। अक्सर पूछा जाता है, ठीक है, कि दबिस्तान लखनऊ से मुतल्लिक शायर कौन है। चार ऑप्शन में अगर आपको आतिश का नाम दिखे तो आपका जवाब वही सही होगा, ठीक है। हैदर अली आतिश जो हैं वो शायरी को मुरस्सा साजी नाम देते हैं। उनका एक शेर है कि बंदिश अल्फाज जड़ने के नगों से कम नहीं, शायरी भी काम है आतिश मुरस्सा साजी का। तो ये शायरी को मुरस्सा साजी कहते हैं। इनके जो शागिर्द हैं उनमें रंद हैं, सबा हैं, खलील हैं, नवाब मिर्ज़ा शौक़ हैं, पंडित दयाशंकर नसीम हैं, ठीक है। आखिरी उम्र में ये अंधे हो गए थे। आतिश की उर्दू कुल्लियात की बात करें तो ये दो दीवान पर मुश्तमिल हैं, ठीक है। पहला दीवान उनकी ज़िंदगी में ही शाये हुआ था, दूसरा दीवान उनकी वफ़ात के बाद मीर दोस्त अली खलील ने, ठीक है, मुरत्तब करके शाये किया था। अब देखिए ख्वाजा हैदर अली आतिश से मुतल्लिक कुछ नज़रियात हैं, वो मैं आपको दिखा दूं, फिर बढ़ूंगा आगे अगले सवाल पे। फ़िराक गोरखपुरी ने ख्वाजा हैदर अली आतिश के मुतालिक बताया कि अखलाकी शायरी का बादशाह हैं। अखलाकी शायरी का बादशाह फ़िराक ने आतिश को कहा। अब्दुस्सलाम नदवी ने आतिश को उर्दू शायरी का हाफिज़ कहा है। उर्दू शायरी का हाफिज़ कहा आतिश को किसने? अब्दुस्सलाम नदवी ने। अब राम बाबू सक्सेना इनके मुतल्लिक क्या बात कह रहे हैं? कह रहे हैं कि आतिश के कलाम में तराशे हुए अल्फाज आबदार मोतियों की तरह लड़ी में पिरोए हुए मालूम पड़ते हैं, ठीक है। ये राम बाबू सक्सेना का कहना है। मुसफ़ी क्या कह रहे हैं? मुसफ़ी कह रहे हैं कि आतिश का कलाम मतीन और संजीदा है, जबकि अब्दुस्सलाम नदवी एक बार फिर बता रहे हैं कि आतिश की शायरी इश्क व मोहब्बत की आईना है। तो आतिश से मुताल्लिक सभी अहम जानकारी आपने हासिल कर ली। बढ़ते हैं अगले सवाल पे। मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने उर्दू के अलावा किस ज़बान में शेर कहे? तो इन्होंने उर्दू के अलावा तेलुगु ज़बान में भी इन्होंने अशार कहे, ठीक है। अब देखिए कभी कभार आपसे एक सवाल पूछा जाता है कि वो कौन सा शायर है जिसने सबसे ज़्यादा तखल्लुस इस्तेमाल किया, तो याद रखिएगा सत्रह तखल्लुस इस्तेमाल किए थे।
मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने, ठीक है। अरबी और सॉरी उर्दू और फ़ारसी के अलावा इन्होंने तेलुगु ज़बान में भी शायरी की, ठीक है। फ़ारसी में इनका जो त, इनका जो तखल्लुस था वो मानी था, ठीक है। उर्दू में ये कुतुब या कुतुब शाह के तखल्लुस से लिखा करते थे और तेलुगु ज़बान में जब ये शायरी करते थे तो इनका तखल्लुस तरकुमान हुआ करता था। तो याद रखिएगा सत्रह इनके तखल्लुस थे, ठीक है। सबसे ज़्यादा तखल्लुस इन्होंने इस्तेमाल किया उर्दू और फ़ारसी के अलावा तेलुगु ज़बान में भी इन्होंने शायरी की थी। बढ़ते हैं आगे अगले सवाल पे। मसनवी जो है नौ सरहार, ठीक है, नौ सरहार ये जो है इसके मुसन्निफ़ कौन है आपको बताना है, ठीक है। तो इसके जो मुसन्निफ़ हैं शाह अशरफुद्दीन अशरफ बयाबानी है, ठीक है। अशरफ बयाबानी इसके मुसन्निफ़ हैं। अशरफ बयाबानी की एक और मसनवी है शमशीर बरहना, ये आपको याद रखना है, ठीक है। शमशीर बरहना किसकी तसनीफ़ है? तो ये भी अशरफ बयाबानी की है, मसनवी नौ सरहार, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। कुतुब मुश्तरी, ठीक है, मुल्ला वजही की तसनीफ़ है, कब शाये की गई, इसका सन तसनीफ़ कब है? तो 1609 ईस्वी में लिखी गई थी। उर्दू ज़बान की मशहूर मसनवी है कुतुब मुश्तरी, ठीक है। मुल्ला वजी ने 1609 ईस्वी में तहरीर की। मसनवी में मोहम्मद कुली कुतुब शाह की मदह और उसके इश्क की दास्तान बयान की गई है, ठीक है। इसके मुतालिक और भी अहम जानकारी आप लोग स्क्रीनशॉट लेके पढ़ सकते हैं। बढ़ते हैं अगले सवाल पे। दिल्ली में वली को दो मुफीद मशवरे किसने दिए थे? अब देखिए वली मोहम्मद दकनी के बारे में मैं थोड़ा सा बताऊं, दो मशवरे किसने दिए और क्या क्या मशवरे दिए वो आपको ऑटोमेटिक पता चल जाएगा। वली मोहम्मद इनका नाम था, लक़ब इनका शमसुद्दीन था। सोलह सौ अड़सठ में औरंगाबाद में पैदा हुए। सत्रह सौ में अपने दोस्त सैयद अबू मुआली के साथ दिल्ली का सफ़र किया और यहाँ उनकी मुलाकात सादुल्ला गुलशन से हुई। सादुल्ला गुलशन ने ही उनको दो मशवरे दिए। बातें हैं सवाल पे, वली को दो मुफीद मशवरे किसने दिए? सादुल्ला गुलशन ने। अब मशवरे क्या क्या दिए? पहला मशवरा ये दिया कि दकनी अल्फाज का कम इस्तेमाल करो और उनकी जगह फ़ारसी के शीरी अल्फाज को मुंतखब करो। दूसरा जो मशवरा सादुल्ला गुलशन ने दिया वो ये था कि फ़ारसी शायरी में जो मज़ामीन मौजूद हैं उन्हें अपनी ज़बान में अदा करो। तो ये दो मशवरे दिए किसने? सादुल्ला गुलशन ने। अब वली के बारे में थोड़ा सा और जान लीजिए। ये दिल्ली में सत्रह सौ नौ में वली का दीवान दिल्ली पहुंचा था। ये आपसे इम्तिहान में सवाल पूछा जाता है। इनका मुकाबला चासर से किया जाता है। उर्दू शायरी का चासर इनको कहा जाता है। उर्दू शायरी का बाबा आदम इसको मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने कहा। वली का दीवान पहली मरतबा लंदन से शाये हुआ था, ठीक है।
दो मसनवियाँ इनके दीवान में थीं, ठीक है, बगैर उन्वान की पहली थी, दूसरी जो मसनवी थी उसका नाम क्या था? दर शहर, दर तारीफ़ शहर सूरत, ठीक है। कुल्लियात वली में छः कसीदे हैं, तमाम कसीदे जो हैं वो मजहबी हैं। वली ने एक फ़ारसी रिसाला भी लिखा, ठीक है, नूरुल मारिफ़त के नाम से, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ वली से मुतल्लिक भी सभी अहम जानकारी आपने पा ली। इनको दो मुफीद मशवरे सादुल्लाह गुलशन ने दिए थे। चलिए, नौ तर्ज़ मुरस्सा किस फ़ारसी तसनीफ़ का तर्जुमा है? तो किस्सा चहार दुर्वेश का तर्जुमा है नौ तर्ज़ मुरस्सा। मिर्ज़ा अता हुसैन तहसीन ने लिखा था। बाद में मीर अमन ने इसी किताब को आसान उर्दू ज़बान में तर्जुमा किया था फोर्ट विलियम कॉलेज के ज़ेर साया। अच्छा चलिए, पिछली वीडियो में मैंने एक क्वेश्चन आपसे कराया था, आप लोग उसका जवाब कमेंट में देंगे कि बागो बहार, मीर अमन ने बागो बहार किसकी फरमाइश पर लिखी थी। पिछली वीडियो आपने देखी होगी, ठीक है, अगर नहीं देखी तो देख लीजिए और कमेंट में जवाब पेश कीजिए कि किसकी फरमाइश पर बागो बहार लिखी गई। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल। मरसिया लफ्ज़ रिसा से बना है, सबको पता है यार, आसान सा सवाल है, किस लफ्ज़ से बना है? तो लफ्ज़ रिसा से बना है। तीसरा वाला ऑप्शन सही है। सही जोड़े की आपको निशानदेही करना है। गुलशन इश्क किसकी है? तो गुलशन इश्क जो है वो नुसरती की है, ठीक है। और फूल बन जो है ये किसकी है? फूल बन जो है ये आपकी, एक सेकेंड इंतज़ार करेंगे, मुझे भी याद नहीं आ रहा। फूल बन जो इब्ने निशाती की है, ठीक है। और कलीमतुल हकायक ये जानम की है। तो ये तीनों जो जोड़े हैं मसनवी और मसनवी निगार के, ये तीनों तो गलत हो गए। अब जो मीरा जी शमसुल उश्शाक हैं, इनकी जो मसनवी है खुशनामा है, तो ये जो जोड़ा है बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे जो चौथा वाला जो ऑप्शन है ना वो सही जवाब होगा। एक बार फिर से बता रहा हूँ, गुलशन इश्क किसकी है? गुलशन इश्क ये नुसरती की है, फूलबन इब्न निशाती की है, कलीमतुल हकायक ये जो है वो जानम की है और मीरा जी की है खुशनामा। तो यहाँ पे चौथा वाला ऑप्शन हमारा सही हो गया। चलिए, आब हयात, इसकी सन इशाअत आपको बताना है, तो ये 1880 में लिखी गई। किसने लिखा? मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने। इसमें कितने दौर हैं? तो पाँच दौर हैं आब हयात में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। सवालात की तादाद कम ज़रूर है, लेकिन मैंने हर सवाल से मुतालिक कुछ अहम जानकारियाँ आपको दस्तयाब करा दी हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए यार, आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूँ, पहुँचा दीजिए उर्दू के हर एक तालिब इल्म तक हमारी ये video. Thank you very much.